आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ Download Now Observe the food wave and answer the question given below यह बोला गया है कि जो food wave given है उसको देखके answers को complete करने के लिए तो food wave basically क्या होता है तो यह एक ऐसा system या फिर interconnecting link होता है जो कि क्या करता है तो यह connect करता है जो different topic level होते है और जिसके वज़े से क्या होता है कि energy और resources जो है वो एक topic level से दूसरे topic level में transfer होते है और यही चीज़ जो है यह food wave में दिखाए देता है जैसे कि यहाँ पर given है अब देखते हैं कि question जो है वो क्या given है यहाँ पर बोला गया है the given figure represent यानि यह जो यहाँ पर दिया गया है यह क्या represent कर गया है कौन सा food chain तो चले देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या given है तो first में दिया गया है grass, grass यानि की जो हमारे producers होते हैं, producers जो की auto-trops, यानि जो खुद का food खुद बनाते हैं, वही grass ओपर जो है, वो grass को खा रहा है, यानि grass ओपर primary consumer हो गया, और फिर क्या है, frog जो है, ये secondary consumer हो गया, और snake जो है, ये tertiary consumer हो गया, तो इसी तरीके से अगर देखें, तो ये food chain जो है, ये grass land food chain है, क्योंकि यहाँ पर grass जो है, वो involved है as a producer, इसी वएसे हमारा first option ही correct option हो जाता है, बाकी भी देख लेते हैं, तो next बोला गया है, जो parasitic food chain है, और parasitic food chains वो होते हैं, जो की zoast organism से अपना nutrient निकालते हैं, जैसे for example, insects, next है forest, जहाँ पर trees जो है, ये as a producer use होते हैं, और aquatic food chain अगर देखें, तो यहाँ पर phytoplanktons जो होते हैं, phytoplanktons जो की water में food produce करते हैं, ऐसे organisms यहाँ पर auto drop होते हैं, और यही produce करते हैं, food और फिर transfer करते हैं, in the next order, जो की aquatic में आता है, zooplankton, फिर zooplankton सो क्या होता है, फिर जाता है energy, small fishes में और ऐसे करके ये चलता रहता है, large fishes तक, और finally human जो है, वो भी intake कर देते हैं, कभी-कभी इसलिए human भी included हो जाते हैं, So according to the question, जो हमारा correct option है, वो हो जाता है grassland food chain, जो की first option है. Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक, 10 million से जादा students का भर हो सा, आज राउनलोड करे doubtnet आप या whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर.